मैं मैट्रिक फेल कर गया था। मैथमेटिक्स में ही मेरा क्रॉस लगा, संस्कृत में भी मैं फेल हुआ, एसएसटी में भी मैं फेल हुआ। हम बहुत बड़े सदमे में आ गए। हमारे पत्नी को भी सहेली सब कहा करती थी कि तुम्हारा पति अभी पढ़ ही रहा है। आज के ज़माने में भगवान तुमको मिल सकते हैं, लेकिन सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती। जिसको वो कहती थी बराबर कि सरकारी नौकरी लेकर दिखाइए, तो हमने यह प्रूफ करके हजारों को सरकारी नौकरी दिलाने का। मैं Anand Kumar Karn, director in chief A Karan's classes Darbhanga. मैं एक साधारण परिवार से पैदा हुआ बच्चा, जैसे तैसे मैं अपने जिद से दरभंगा मारवाड़ी कॉलेज ट्वेल्थ में एडमिशन लिया। और उस ज़माने में ट्यूशन का कोई बहुत बड़ा दौर नहीं था, फिर भी जहाँ तहाँ जैसे शिक्षकों के सहयोग से इंटर किया, ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया। अच्छे कपड़े का क्या, अच्छे खाने का क्या, रहने का कोई ढंग का ठिकाना नहीं था। कहीं कहीं लॉज में जहाँ मंथली उसका रेंट होता था वो बियर न करने के कारण बहुत बार मकान मालिकों से ताना बाना सुनना पड़ता था। और जैसे तैसे ट्यूशन शुरू करके मैंने अपनी ज़िंदगी को प्रारंभ की। मैं मैट्रिक फेल कर गया था। मेरा मैट्रिक फेल का कारण था कि बच्चों के साथ भर दिन खेलना, शिक्षा का कोई अच्छा माहौल गांव घर में था नहीं। मैथमेटिक्स में ही मेरा क्रॉस लगा, संस्कृत में भी मैं फेल हुआ, एसएसटी में भी मैं फेल हुआ। पिताजी आए, बहुत डांटे फटकारे, तुम पढ़ते लिखते कुछ नहीं हो, तुम्हारे सारा साथी देखो आज फर्स्ट डिवीज़न सेकेंड डिवीज़न से पास किया। तो ये बात कहीं ना कहीं मेरे जेहन में बहुत गहरा धक्का दिया कि मैं अपने गार्जियन का जो मंसूबा है, जो उनकी इच्छा है, उस पर खड़ा नहीं उतर रहा हूँ। और मैंने अपने आप को पूरी ताकत से पढ़ाई में झोंक दिया और मैट्रिक सेकेंड डिवीज़न ही फिर पास कर सका। और उसके बाद पुनः इंटर ग्रेजुएशन दरभंगा से 1993 में किया। और इसी दरमियान जब मैं पार्ट टू में था तो हमारी शादी हो गई। शादी के बाद हमारे फादर इन लॉ हमें पढ़ाने के लिए पटना भेज दिए और उनकी बहुत इच्छा थी कि ये नौकरी करे और लगभग उनके समाज में, हमारे ससुराल के समाज की बात कर रहा हूँ, उसमें बहुत सारे ऐसे दामाद थे जो Government Job में था और मैं ही एक ऐसा दामाद था उस परिवार में जो प्राइवेट नौकरशाही का भी ज़िंदगी नहीं जी करके एक एजुकेशन ले रहा था। तो हमारे पत्नी को भी सहेली सब कहा करती थी कि तुम्हारा पति अभी पढ़ ही रहा है, कुछ कर नहीं रहा है। तो उसका भी बड़ा प्रेरणा था, हमारे ऊपर बड़ा फोर्स रहता था कि आप जल्दी से सरकारी नौकरी करके हमारे ससुराल के पक्ष और मैके पक्ष को दिखा दें। खैर जैसे तैसे मैं पटना में पढ़ना शुरू किया, परीक्षा पास भी किए, एलडीसी जो आज के डेट में सीएचएसएल है उस परीक्षा को पास किया, लेकिन टाइप टेस्ट में मैं छट गया। और उसके बाद हमारी पत्नी थोड़ा सा बीमार हुई और एक झोला छाप डॉक्टर के मेडिसिन का रिएक्शन हमारे पत्नी को इस जहां से स्वर्ग लेकर चला गया और हम बहुत बड़े सदमे में आ गए और दो महीना तक लगभग अपने ज़िंदगी में निराश होकर अवसादग्रस्त बहुत बड़े नर्वसनेस स्थिति में जाकर हम फिर सोचे उठे और ऐसा सोचा कि वह बराबर कहती थी कि कहीं नौकरी लेकर दिखा दो, तो अब मैं नौकरी आखिर करूं किसके लिए, तो क्यों ना इस फील्ड को चुना जाए कि हजारों लोगों को मैं नौकरी दे सकूं। मैं आठ स्टूडेंट के साथ ट्यूशन शुरू किया और देखा कि परंपराओं के दौर से सारे शिक्षक मैथमेटिक्स और रीजनिंग को पढ़ा रहे हैं। मैं मैथमेटिक्स के परंपरागत पढ़ाई से हटकर एक नया, एक नूतन, एक रिसर्च किया, समझिए कि क्या वैलिडिटी ऑफ वन के माध्यम से संपूर्ण मैथमेटिक्स को पढ़ाया जा सकता है, पढ़ा जा सकता है। छात्रों के बीच प्रेरणा का स्रोत बनकर छात्रों को बूस्टअप करते हुए मैं महसूस किया कि हमारे समाज में छात्रों में सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि वो मैथमेटिक्स का नाम सुनकर, रीजनिंग का नाम सुनकर, खास करके आर्ट्स फैकल्टी के जो छात्र होते हैं वो काफ़ी डर जाते हैं, सहम जाते हैं कि जनरल कंपटीशन पास करना बहुत ही बड़ा मुश्किल काम है। और समाज में ऐसा एक ट्रेंड बना दिया गया है कि आज के ज़माने में भगवान तुमको मिल सकते हैं लेकिन सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती। और इसी क्षेत्र में मैं ऐसा काम करना शुरू किया, अपने एक टीम का मैंने निर्माण किया इस सपना को लेकर कि मिथिलांचल के हर एक ब्लॉक में, हर एक गांव के हर एक मोहल्ले, वार्ड टू वार्ड मैं स्टूडेंट को घर घर से सरकारी नौकरी दिलाऊंगा, जिसमें लगभग मेरा मानना है कि 50%, मोर देन 50% मैं कामयाबी प्राप्त कर लिया हूँ। छब्बीसवां वर्ष मेरा इस फील्ड में है। हमने 2000 ईस्वी में प्रतियोगिता दर्पण, जो बहुत ही प्रतिष्ठित मैगजीन है, IRS Indian Reader Survey of General India के तहत रैंकिंग नंबर वन पर प्रतियोगिता दर्पण आती है, जिससे हमने एक बहुत ही प्रभावी पुस्तक आपके मार्केट में ऑल ओवर इंडिया के लिए लिखा, संख्यात्मक अभियोग्यता प्रतियोगिता दर्पण का 21वां सीरीज है, जो आज भी आपके बीच बहुत लोकप्रिय है। फिर हम लोगों के ज़माने में मेंस मैथमेटिक्स होता था, जिसमें डिस्क्रिप्टिव मैथ करके प्रश्न बनाने होते थे। उसमें भी एक लंबे चौड़े मेथड को हमने शॉर्टेस्ट फॉर्म देने का प्रयास किया और आधुनिक सामान्य गणित के रूप में वह पुस्तक बहुत ही लोकप्रिय साबित हुआ। और आज अगर काउंट किया जाए तो आज हमने तेरह पुस्तकों का रचना आप सबों के उपयोगी होने हेतु किया है। छात्र हमसे पूछते रहते हैं कि कितना देर पढ़ा जाए, कितनी मेहनत की जाए, तो मैं सिर्फ इतना ही सबको बताना चाहूँगा कि अपने आप को एक लक्ष्य निर्धारित करें कि मुझे हर हाल में इसे प्राप्त करना है। और जब ही आप ऐसा सपना संजोएंगे तो निश्चित ही आपका दिल और दिमाग उस तरफ प्रेरित होगा और निश्चित ही सफलता आपके दरवाजे पर दस्तक देगी। जिसको वो कहती थी बराबर कि सरकारी नौकरी लेकर दिखाइए, तो हमने यह प्रूफ करके हजारों को सरकारी नौकरी दिलाने का एक साधारण सा काम करने का बीड़ा उठाया और उसे करके मैं अक्षरशः साबित कर दिया हूँ। गालिब का बहुत प्रसिद्ध एक शायरी है कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे, बता तेरी रजा क्या है।
अहाँ सब एकरा सब्सक्राइब करू, लाइक करू और जते से जते मैथिल छथि हुनका बीचमे शेयर करू। और नया नया प्रेरणादायक कहानी, बहुत सारा खिस्सा एतऽ अहाँके सुनऽ लए मिलत, तऽ बस बनल रहू।